Hello everyone, welcome back to another video. आज हम एक बहुत ही अच्छी किताब का बुक रिव्यू लेकर आए हैं जिसका नाम है 60 सफल UPSC CRACKERS ki Prerak Kahaniya, जिसको किसने लिखा है Rakesh Khairawa DANICS से, जो कि अभी फ़िलहाल एसडीएम है साकेत दिल्ली के। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी किताब है, इसके बारे में मैं आप आज को आपको आगे बताऊंगा। ये 2021 में लिखी गई किताब है जिसका मैं रिव्यू आपके लिए 2022 में लेकर आ रहा हूँ। इसमें क्या होगा, इसमें जो भी 2018 में सफल रहे पार्टिसिपेंट्स कैंडिडेट, उनके बारे में डिटेल है। अब चाहे उनकी रैंक फर्स्ट हो या उनकी रैंक 700 हो, उससे कोई मतलब नहीं है। आपको सबकी प्रेरक, सबकी संघर्ष गाथा इसमें आपको सुनने को मिल जाएंगी। तो आप जैसा कि देख सकते हैं ये उनकी, उनके बारे में है। ए, पूजा गुप्ता हैं, दीपांकर चौधरी हैं, ये सारे लोग हैं जिनको 2018 में सफलता प्राप्त हुई थी। आप देख सकते हैं इनके बारे में तो आप वैसे भी जानते होंगे, कनिष्क कटारिया, अक्षत जैन, सृष्टि देशमुख, शुभम गुप्ता। और इन्होंने क्या-क्या इस किताबों में लिखा है, अपनी पूरी कहानी किस तरीके से इन्होंने सं-, संदेश देना चाहा है, उसके बारे में भी बहुत सारी बातें इसमें बताई गई हैं कि कैसे कुछ लोगों ने, देखिए किताब को लिखने में कितना संघर्ष हुआ होगा। मैं मतलब राकेश जी की बहुत बहुत, अ, साधुवाद करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने अपना इस तरीके से समय निकाला और इन लोगों से कि कुछ लोगों ने नौकरियाँ निका-, ज्वाइन कर ली, कुछ लोगों ने अपनी रैंक इम्प्रूव करने के लिए पढ़ाई शुरू कर दी, उनसे लोगों का टाइम लेना, उनसे सब कुछ अरेंज करना बातें किसी तरीके से, और फिर उसको एक बु-, बुक में मोतियों की माला की तरह पिरोया। इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों तक ये अपनी बातें पहुंचाने का एक माध्यम लेकर आए। देखिए ज़्यादातर आप उन्हीं टॉपर्स के बारे में सुनते हैं जो कि रैंक 1 आ गई, रैंक 2 आ गई, रैंक टॉप 10 तक उनके, बट I think इस किताब में आपको रैंक 741, रैंक 452, 111 सबकी आपको संघर्ष गाथा सुनने को मौका मिलेगा। और ऐसे भी बहुत सारे, अ, विद्यार्थी हैं जिन्होंने अपनी रैंक को इम्प्रूव करना चाहा, जैसे कि आपके अभिषेक जैन हो गए, दीपाकर चौधरी हो गए, कुणाल अग्रवाल हो गए, आप इसमें देख सकते हैं उनके नाम, नतीशा माथुर हो गई, राजेंद्र चौधरी जी हो गए। तो अब अगर अब आप सोच रहे होंगे कि भाई इस किताब को हम पढ़ेंगे तो हमारे को क्या जानकारी मिलेगी, देखिए किस किस कैंडिडेट का कौन सा ऑप्शनल सब्जेक्ट था, कैसा उनका मीडियम ऑफ राइटिंग था, कौन सी प्लेस से वो बिलोंग करते हैं, क्या एजुकेशन का उनका बैकग्राउंड है, अपने पेरेंट्स का ऑक्यूपेशन क्या था, वो सि-, सिविल सेवा की ही परीक्षा में मतलब उत्तीर्ण हुए थे या कोई गवर्नमेंट सर्वेंट है या कोई बिजनेसमैन है, सबको उनकी डिटेल मार्कशीट आपको बच्चों की इनमें जानकारी मिलेगी। तो मुझे लगता है कि ये एक तो मतलब जिसे कहते हैं कि आपका वन स्टॉप सोल्यूशन है कि जितने भी मन में आपके संकीर्ण डाउट्स आते हैं उसका एक सोल्यूशन इस किताब के जरिए आपको मिल सकता है। इस किताब में इन अभ्यर्थियों ने लिखा है कि सिविल सेवा की उनकी यात्रा कैसी रही और कुछ संदेश दिए हैं न्यू एस्पिरेंट्स को कि उनको क्या करना चाहिए, परीक्षा की योजना कैसे बनाएं, उसके बारे में बहुत डिटेल में ये बातें बताई गई हैं।
तो आप अपने ऑप्शनल को किस हिसाब से स्ट्रॉन्ग करके बना सकते हैं उसके बारे में भी अलग से स्टोरी है, क्योंकि हो सकता है कि आपका ऑप्शनल अलग हो, इनका ऑप्शनल अलग हो। तो अब आपको यहाँ पर कैंडिडेट बाय कैंडिडेट आपको पता चल जाएगा कि भाई उनका ऑप्शनल ये था तो मैं उसकी स्टोरी पढ़ना चाहूँगा। आप मुझसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, अगर आपको किसी टॉपर की स्टोरी सुनना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं या मेरी तरीके से, तो मैं आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा, मैं उसकी स्टोरी ज़रूर आपके पास लेकर आऊँगा। साठ साठ अभ्यर्थियों के हमारे इस पास नाम हैं। अब कनिष्क जी ने एक बहुत ही अच्छा उदाहरण दिया कि, और ऐसे भी बहुत उदाहरण मिलेंगे जिन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट चेंज किया और वो सक्सेस की स्टोरीज में पार्टिसिपेट उनका हुआ है। जैसे कनिष्क जी ने बहुत अच्छी बात बोली, बोले कि सब कुछ पढ़ने के चक्कर में ना रहें। देखिए कितनी बात अच्छी है और उसी को हमारे को मानना चाहिए। फिर सृष्टि जी ने बोला कि खुद को अपडेट करने के लिए अखबार को उन्होंने कैसे दोस्त बना लिया, ये अपने आप में एक हमारे लिए इंस्पिरेशनल स्टोरी है। वैशाली सिंह जी ने बोला कि कैसे वो अपने प्रीलिम्स से पहले पंद्रह दिन पहले नहीं पढ़ पाई थी, पंद्रह दिन तक वो नहीं पढ़ पाई थी, तो किस तरीके से उन्होंने अपने उसको एग्ज़ाम को मॉनिटर किया, कैसे मॉक टेस्ट दिए और 122 नंबर उन्होंने स्कोर किया। फिर अनुराग जैन की अगर हम बात करें तो उन्होंने बोला कि भाई सिविल सर्विसेज की तैयारी एक अशांत पानी की तरह है, उसमें अगर आपको अपने नैया पार लगानी है तो दृढ़ता और निष्ठा से काम चलाना होगा। फिर एक सफल होने की चिंगारी आपके अंदर जलती रहनी चाहिए। ऐसी बहुत सारी बातें हैं। फिर ये एक अक्षय का, काबरा जी हैं जो कि उन्होंने बोला कि पढ़ाई को सीमित रखें, मतलब जो आपका कंटेंट है उसको सीमित रखना पड़ेगा, पीएचडी की थीसिस ना बनाने लग जाएं, हर चीज़ में आपको थोड़ा-थोड़ा जानकारी, जनरल स्टडीज़ है ना कि स्पेशल स्टडीज़ है, उसकी ओर उन्होंने ध्यान रखते हुए बातें बताई। ये इतने सारे टॉपर्स हैं, देखिए कितने सारे हैं, राजेंद्र चौधरी जी हैं, मिंटू लाल मीना हैं, सचिन कुमार हैं। आप चाहें तो इन लोगों के बारे में जानना चाहें, स्पर्श गुप्ता हैं, हेमंत कुमार मीणा हैं, विकास करामत हैं, कितने लोगों के बारे में आप जानना चाहते हैं उनके बारे में आप जान सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको इसी इंस्पिरेशनल स्टोरी और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे अगर हो सकता है कि आप किसी के बारे में ना जानना चाहते हो, बट अगर आपका दोस्त किसी के बारे में जानना चाहता हो और मैंने वीडियो बनाई तो शायद आपको भी उसका लाभ मिलेगा। बट ये तभी तक ही पॉसिबल होगा जब आप इसको अच्छे से महसूस करेंगे, अच्छे से देखेंगे, अच्छे से सुनेंगे। अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो हमारे को भी मोटिवेशन मिलता है कि हम इसी तरीके से वीडियो आपके लिए लाएँ और उनकी बातें आप तक पहुँचाई जाएँ। तो और बाकी अगर आप किताब खरीदना चाहते हैं तो मैं तो कहूँगा कि आप सबसे पहले किताब खरीदिए और उस बातों को पढ़िए। बट अगर आप चाहते हैं तो मैं भी आपके लिए वो बातें कर सकता हूँ। तो ये Rakesh Khairawa जी की बात है। मुझे इनका ये जो थॉट है वो बहुत अच्छा लगा कि मेहनत की स्याही से जो लिखते हैं अपने इरादों को, उनके मुकद्दर के पन्ने कभी कोरे नहीं हुआ करते। ये बहुत ही सुंदर बात है। तो इसी के साथ मैं अपनी बातों को विराम दूंगा और इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इतने अच्छे से सुना, यहाँ तक सुना आपने। और उसी के साथ आपके साथ मिलते हैं किसी अलग Book Review के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और पढ़ते रहिए, सीखते रहिए।